नमस्कार, आप देख रहे हैं rewari update. और आज दिन भर की खबरों की बात करें तो सबसे पहले बात कोरोना अपडेट्स की। आज जिले में इक्यासी नए पॉजिटिव केस सामने आए हैं, जबकि सड़सठ मरीज स्वस्थ हुए हैं। जिला भर से अभी तक बावन हजार छह सौ बारह सैंपल्स लिए गए हैं। इनमें से चार हजार दो सौ नब्बे नागरिक अब तक कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव पाए जा चुके हैं और इनमें से तीन हजार छह सौ तिरानवे नागरिक अब तक स्वस्थ हो चुके हैं, जबकि अब तक छब्बीस नागरिक कोरोना वायरस के चलते अपनी जान गंवा चुके हैं। फिलहाल जिले में पाँच सौ इकहत्तर एक्टिव मरीज हैं और जो शेष सात सौ अस्सी सैंपल्स की रिपोर्ट आना भी बाकी है। जिले में जो पाँच सौ इकहत्तर एक्टिव मरीज हैं, इनमें से इकतीस विभिन्न अस्पतालों में व पैंतीस जिला कोविड केयर सेंटर में एडमिट हैं, जबकि पाँच सौ पाँच नागरिक होम आइसोलेट किए गए हैं। आज जिले में जो इक्यासी नए पॉजिटिव केस सामने आए हैं, इनमें से इकतालीस रेवाड़ी शहर से, सत्रह धारूहेड़ा से, पाँच बावल, दो दो गुमीना, खरखड़ा, बांसदूधा, गुरावड़ा, नहाड़, भाड़ावास, सुठानी और एक एक मरीज मोदीपुर, डूंगरवास, टाकड़ी व आसिया की से संबंधित है। इसके साथ ही जो सड़सठ मरीज स्वस्थ हुए हैं, इनमें से उनतीस रेवाड़ी शहर से, नौ धारूहेड़ा से, छः बावल से, पाँच कोसली, तीन सुठानी, दो दो मरीज बोलनी, आसलवास, लिसान, नहचाना व नांदा और एक एक मरीज बधराना, बांसदूधा, गुमीना, खेड़ा आलमपुर व गढ़ी से संबंधित है। अवैध वाहनों पर आर टी ए ने कसा शिकंजा, सैंतीस वाहनों के चालान काटकर वसूला बारह लाख का जुर्माना। बिना टैक्स अदा किए सड़क पर बेलगाम दौड़ रहे अवैध वाहनों के खिलाफ क्षेत्रीय परिवहन प्राधिकरण रेवाड़ी ने शिकंजा कसा है और आज रेवाड़ी में विशेष अभियान चलाकर दस प्राइवेट बस सहित सैंतीस अवैध वाहनों के चालान करके उनसे बारह लाख रुपए का जुर्माना वसूल किया गया है। दिल्ली जयपुर हाईवे सहित जिले के विभिन्न मार्गों पर बिना टैक्स अदा किए अवैध वाहनों का संचालन किया जा रहा है। डी सी ने वन स्टॉप सेंटर का किया औचक निरीक्षण, नदारद मिले कर्मचारी। डी सी यशेंद्र सिंह ने वन स्टॉप सेंटर का औचक निरीक्षण किया, जिसमें एक पैरामेडिकल स्टाफ को छोड़कर बाकी सभी कर्मचारी नदारद मिले। डी सी ने सबसे पहले हाजिरी रजिस्टर को देखा, जिसमें वन स्टॉप सेंटर की प्रशासक भी सेंटर में उपस्थित नहीं थी। डी सी ने कार्यक्रम अधिकारी महिला एवं बाल विकास को निर्देश दिए कि जो कर्मचारी कार्यालय में उपस्थित नहीं थे उनका स्पष्टीकरण मांगा जाए और उसकी एक कॉपी जिला उपायुक्त कार्यालय में भी भेजी जाए।
निर्माणाधीन ओल्ड एज होम का डी सी ने किया निरीक्षण। डी सी यशेंद्र सिंह ने आज मॉडल टाउन स्थित निर्माणाधीन ओल्ड एज होम का निरीक्षण किया और कार्य में तेजी लाने के निर्देश दिए। आपको बता दें कि जून दो हज़ार इक्कीस तक इस भवन का निर्माण पूरा होना है। ओल्ड एज होम का कवर्ड एरिया पैंसठ हज़ार एक सौ बत्तीस स्क्वायर फीट है और यह तीन मंजिला आधुनिक भवन बनाया जाएगा, जिसमें physiotherapy centre, day care centre, observation room, activity room, drawing room, बहुउद्देशीय हॉल और प्रत्येक फ्लोर पर किचन की व्यवस्था की जाएगी। डी सी ने बताया कि बारह करोड़ उन्नीस लाख रुपए की लागत से ये भवन बनाया जा रहा है, जिसमें एक सौ चौरासी बेड की व्यवस्था होगी। अवैध निर्माण करने वाले तीन लोगों के खिलाफ केस दर्ज। हरियाणा सरकार द्वारा घोषित नियंत्रण क्षेत्रों में अवैध निर्माण न हो, इस संबंध में डी सी यशेंद्र सिंह की अध्यक्षता में वीरवार को नगर योजनाकार व संबंधित विभागों के अधिकारियों के साथ बैठक हुई। डी सी यशेंद्र सिंह ने निर्देश दिए कि अवैध निर्माण करने वालों पर सख्ती से कार्रवाई की जाए। अवैध कॉलोनियों को रोकने के लिए सभी विभाग तालमेल से काम करें। बैठक में बताया गया कि निर्माण व अवैध कॉलोनी काटने वालों के खिलाफ कार्रवाई की गई है, जिसमें एक एक धावड़ा बावल रेवाड़ी में केस दर्ज किया गया है। अगस्त माह में कोसली में तीन एकड़ जमीन पर अवैध कॉलोनी पर तोड़फोड़ की गई थी। जिलाधीश ने निर्देश दिए हैं कि डी टी पी कार्यालय के एन ओ सी के बिना रजिस्ट्री ना करें। डॉक्टर अम्बेडकर मेधावी संशोधित छात्रवृत्ति योजना दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए तीस अक्टूबर तक करें आवेदन।